हेलो फ्रेंट्स तो एफसे ए मैनेजर के नोटिफेकेशन साल में आई थी जिसमें टोटल 30 वेकेंशी के आरांड नाउस हुई थी तो इसके रिजिट्रेशन अभी भी चल रहे हैं 27 अक्टूबर तक इसके रिजिट्रेशन चल रहे हैं तो अगर आपने अभी तक अपलाई न में टोटल 3 sections होगे सबसे पहले English होगा उसके बाद reasoning होगा और numerical aptitude होगा total number of questions पर देख सकते हैं 30 number of questions English क्या होगे 35 reasoning क्या होगे और 35 aptitude क्या होगे और हर एक question एक-एक marks का होगा सब में sectional timing दिए हुए 20 minutes 20 minutes 20 minutes total आपको 60 minutes मिलेगा तो इसका मतलब है कि अगर आप math के 35 questions attempt कर रहे हैं तो आपको 20 minutes के अंदर करना है जिससे कारण आपको speed पे थोड़ा work out करना पड़ेगा तो सारे questions multiple choice होगे हरे question के marks 1 mark होगे और 1 by 4 negative marking होगी और यह phase 1 जो है qualifying के nature है इसका मतलब यह है कि final merit बनेगी उसमें phase 1 के marks नहीं चुड़ेगे तो इसी FCI की number of frequencies बहुत जाता हैं तो इस पे आप अगर phase 1 में अच्छे से qualify करना चाहते हैं तो आपकी preparation तो अच्छी होनी चाहिए और इसमें आपको total 15 full length marks मिलेंगे और 15 section wise sets मिलेंगे जिसमें 5 reasoning के होंगे 5 point होंगे 5 English के होंगे आपको सारे sections में ही बहुत ही अच्छी grip होनी चाहिए अच्छा confidence होनी चाहिए ताकि वहाँ पे आप सारे sections को within time आप complete कर सकते हैं जो सारी चीज़ë को सार्य को ऊसे के बन रहा है तो इसवाले test